यदि आपका snapchat account हैक कर लिया गया या आपका snapchat account कई अदर जगह अदर के फ़ोन पे ओपन है और आपके फ़ोन पे भी ओपन है, वो भी आपकी चीज़ें देख रहा है, फ़ोटो वीडियो, तो आप उससे कैसे लॉग आउट कर सकते, वो सब कुछ बताने वाला हूँ। इसका एक ही ऑप्शन है गाइज, आप अपने अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कर दे। गाइज आप फोटो वीडियो को रिकवर करके परमानेंटली डिलीट कर दे, उसके बाद न्यू अकाउंट ओपन करेंगे। कैसे करेंगे इस वीडियो के अंदर ए टू जेड मैंने बताया। गाइज अगर आपको फोटो रिकवर वीडियो रिकवर करनी है स्नैपचैट से तो आपको प्लेलिस्ट में जाके प्लेलिस्ट में सारी वीडियो आपको मिल जाएंगी ए टू जेड स्नैपचैट से रिलेटेड, अकाउंट बनाने से लेके डिलीट तक। इसलिए गाइज वहाँ पे आप विजिट कर लीजिएगा। गाइज ये चीज़ें आप करोगे तो आपको हंड्रेड परसेंट वहाँ पे बेनिफिट भी मिलने वाला है। गाइज अगर आप चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल YT BOHRA को आप सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको ऐसी वीडियो प्रोवाइड मैं कराते रहता हूँ जब भी आप ऐसी चीज़ों में फंस जाते हो। गाइस इसलिए आपको ले चलता हूँ फ़ोन की स्क्रीन में। इससे पहले गाइस अगर आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया, जल्दी से जाके फॉलो कर लीजिएगा, वहाँ पे आप अपनी समस्या बता सकते हो। गाइस आपको ले चलता हूँ फ़ोन की स्क्रीन पे और बताता हूँ कि आप भी ये स्टेप कैसे करेंगे। गाइज ये वीडियो देख लेते हो तो आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा स्नैपचैट का। कोई आपको हैक भी करता है तो उसके फ़ोन से भी वो अकाउंट डिलीट हो जाएगा अगर आप यहाँ से कर देते हैं तो। अगर लॉग आउट करेंगे तो नहीं होगा। देखिए गाइज पूरी वीडियो ध्यान से देख लीजिएगा और आपको सब कुछ समझ में आने वाला है। देखिए स्नैपचैट को ओपन करेंगे, जैसे गाइज स्नैपचैट को ओपन करेंगे ऐसा इंटरफेस खुलेगा। आप यहाँ पे अपनी प्रोफाइल आपको दिख रही होगी सर्च के बॉक्स के बगल में, देखिए यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे आपके पास ऐसा इंटरफेस खुलेगा। देखिए कैसे आपको डिलीट करना है सब कुछ मैं बताऊंगा, बस आप वीडियो को ध्यान से गाइज देखते रहे। अगर आप ध्यान से देखोगे तो सब कुछ समझ में आने वाला है। तब तक गाइज वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब अभी से कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको ऐसी वीडियो मिलती रहेंगी। देखिए गाइज यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे गाइज जैसे क्लिक करेंगे देखिए आपके पास न्यू इंटरफेस खुलेगा, ऐसा इंटरफेस खुलेगा। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना, आपको नीचे को स्क्रॉल करना है। जैसे गाइज यहाँ पे नीचे को स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन आएगा I need help. देखिए सपोर्ट, जहाँ पे सपोर्ट का ऑप्शन आ रहा है उसके नीचे ऑप्शन बन के आया I need help. देखिए गाइज आपको यहाँ पे क्लिक करना है, ध्यान से वीडियो को देखते रहे। देखिए गाइज यहाँ पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा वेट करेगा, जैसे ये लोडिंग होता है आपको न्यू इंटरफेस देखने को मिलेगा। तब तक आप वीडियो को लाइक कर सकते हो। गाइज अगर आपकी स्नैपचैट से फोटो वीडियो कुछ भी डिलीट होगी तो आप प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हो, या यूजर नेम भूल के कुछ भी भूल के तो आप वहाँ पे आसानी से देख सकते हो। देखिए गाइज यहाँ पे आप देखिए क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे क्रॉस कर देंगे, यहाँ पे आपको कहाँ पे जाना है वो भी आपको मैं बताता हूँ। देखिए आपको यहाँ से डिलीट कैसे करना है वो भी सब कुछ बताऊंगा, बस आप ध्यान से देखते रहे गाइज। देखिए गाइज आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे my account security पे यहाँ पे चले जाना है। जैसे गाइज यहाँ पे चले जाएंगे, इसके बाद आपके पास ऐसा ऑप्शन खुलेगा, आपको यहाँ से अपने अकाउंट को डिलीट करना है तो कैसे करेंगे। देखिए यहाँ से अगर यहाँ पे चले जाते हैं तो यहाँ पे आपको देखिए अकाउंट सिक्योरिटी पे चले जाना है। देखिए गाइज जैसे यहाँ पे अकाउंट सिक्योरिटी पे जाएंगे, इसके बाद देखिए डिलीट my account का ऑप्शन आ रहा है। ध्यान से देख लीजिएगा, एक एक स्टेप आपको ध्यान से देख सकते हैं। गाइज अगर आपका अकाउंट डिलीट हो गया उसे कैसे रिकवर करना है वो चीज़ अगर चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि कभी भी प्रॉब्लम आती है तो आप समस्या हल कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गाइज मिल जाएगा। देखिए डिलीट माई अकाउंट पे जैसे क्लिक करेंगे, देखिए आपके पास ऐसा इंटरफेस खुलेगा। इसकी कुछ टर्म एंड कंडीशन होंगी, इस टर्म एंड कंडीशन को आप पहले ध्यान से पढ़ लीजिएगा। देखिए ये बोल रहा है कि अगर आप तीस दिन के अंदर लॉग इन करते हो अपने snapchat account पे इसी आईडी से, तो आपका फिर से रिकवर हो जाएगा। देखिए आपका फिर डिलीट नहीं होगा, इसलिए मैं पहले बता देता हूँ आप तीस दिन तक कोई लॉगिन नहीं करोगे, अदर आईडी या लॉगिन कर लीजिएगा, बट ये आईडी अगर लॉगिन करोगे तो आपका फिर डिलीट नहीं होगा। देखिए आपको कैसे डिलीट करना है, देखिए यहाँ पे आपको यस पे क्लिक कर देना है। आप यस पे क्लिक करेंगे तो आपका ये अकाउंट डिलीट हो जाएगा। देखिए यहाँ से कैसे करेंगे, यहाँ पे यस पे करेंगे तो आप देखिए my account login my Snapchat contact use यहाँ पे हेल्प you with कर सकते गाइज। आपको कैसे डिलीट करना है ये सब कुछ आप बताने वाला हूँ। देखिए गाइज जहाँ पे आपके टर्म एंड कंडीशन है how to deleted your Snapchat account, यहाँ पे आपके पास एक ग्रीन कलर में देखिए ब्लू कलर में अकाउंट पोर्टल लिख के आ रहा होगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे गाइज यहाँ पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे, देखिए यहाँ पे आपका यूजर नेम पहले से आ जाएगा और यहाँ पे आपको पासवर्ड फिल करना पड़ेगा, फिर कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा। गाइज मैं पासवर्ड फिल करके आपको बताता हूँ। गाइज जैसे मैंने पासवर्ड यहाँ पे फिल कर दिया, आप ध्यान से देख लीजिए, यहाँ पे पासवर्ड आपको तीस दिन तक ये आपका अकाउंट लॉगिन नहीं करना तभी ये डिलीट होगा। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, देखिए गाइज जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे लिख के आ गया you Snapchat account we deactivate soon. Account देखिए डीएक्टिवेट का ऑप्शन आपके सामने दिख के आ गया। देखिए ये अकाउंट आपका डिलीट हो चुका है, आपको तीस दिन तक इस अकाउंट से लॉगिन नहीं करना है, वरना आपका अकाउंट फिर से रिकवर हो जाएगा। गाइज उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। गाइज अगर वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को आगे शेयर भी कर दीजिएगा, कई लोग ऐसे हैं जिनको ये चीज़ें पता नहीं होती। गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद जय भारत, भगवान करे आपका दिन शुभ हो।